नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का C.L. Academy के इस ऑनलाइन महामंच पर। जैसे कि आप सभी को पता है कि CET का जो पेपर होता है सैटरडे वाले दिन C.L. CAREER ACADEMY के अंदर ऑफलाइन, उस पेपर के मैथ्स के पार्ट का सॉल्यूशन मैं कराते आया हूं। पिछले दो सैटरडे को जो पेपर हुए थे उनके सॉल्यूशंस भी यूट्यूब पर अवेलेबल हैं। तो आप में से जितने भी स्टूडेंट्स ने हरियाणा CET का मॉक पेपर दिया था, जिनको पता है कि CET का एग्जाम मोस्ट प्रोबेबली नवंबर में आ रहा है, तो जितने भी स्टूडेंट्स CET का पेपर देते हैं सैटरडे वाले दिन, आपके हर एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन यूट्यूब पर नेक्स्ट डे अवेलेबल करा दिया जाता है। वो इसलिए कराया जाता है जिससे कि आप लोग किसी भी एग्जाम में जब उन क्वेश्चंस को फेस करें तो कम से कम आपके पास सॉल्यूशन हो। तो आपको कोई भी डाउट आया तो आप सॉल्यूशन में विजिट करें। आपने अगर पेपर CET का नहीं भी दिया है ना, तो भी आप क्वेश्चंस का एनालिसिस करें, क्योंकि एनालिसिस करने से आपको हमेशा फायदा होता है, कभी भी नुकसान नहीं होने वाला है। कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा जानकारी आपको जरूर मिलेगी। आप में से अगर किन्हीं स्टूडेंट्स के पंद्रह के पंद्रह क्वेश्चन सही हैं CET के पेपर में जो आए थे सैटरडे वाले दिन, तो भी आप एक बार एनालिसिस देखिएगा। एनालिसिस करने से ही आपको पता लगेगा कि आपने एग्जाम में किस तरीके से क्वेश्चन को किया और आपको करना चाहिए था। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर फटाफट से मैं चाहूंगा उसे पढ़ें एक बार। चलिए भाई स्टार्ट करते हैं सेशन को बिना देर के हुए। फर्स्ट क्वेश्चन आज के सेशन का, जो आपने पेपर दिया था आपने फेस किया होगा। पहला क्वेश्चन है, आपने इंग्लिश लैंग्वेज में जितने भी स्टूडेंट्स पढ़ चुके होंगे, अभी थोड़ा सा फोकस हिंदी पे करते हैं तो सॉल्यूशन के लिए स्पेस चाहिए आप लोगों को ना। देखिए, यदि हम संख्या में से, क्वेश्चन कह रहा है कि यदि हम संख्या में से तिरसठ को घटा दें, यदि हम संख्या में से तिरसठ घटाएं तो प्राप्त नई संख्या अंकों को अदला बदली करके बनती है, संख्या का पता लगाइए। दो अंकों की संख्या का दहाई का अंक इकाई के अंक से सात अधिक है, यह भी आपको बोला गया है। तो दहाई के अंक और इकाई के अंक में सात का अंतर दिया हुआ है, और अंकों को बदल दो और उसमें से तिरसठ घटा दें तो नई संख्या अंकों को अदला बदली करने से प्राप्त होती है। तो संख्या का पता लगाया, हम बिल्कुल ऑप्शन के हिसाब से जा सकते हैं।
ऑप्शन के हिसाब से अगर मैं जाना चाहूं, दहाई का अंक जो है इकाई के अंक से, क्वेश्चन क्या कह रहा है, दहाई का अंक इकाई के अंक से सात अधिक है। दहाई मतलब बाद वाला अंक, इकाई मतलब पहला वाला अंक, तो दहाई का अंक इकाई के अंक से सात अधिक है। आठ एक से सात ज्यादा है, बिल्कुल सही बात है। अठारह नहीं हो सकता क्योंकि यहां पर एक आठ से छोटा है। छब्बीस नहीं हो सकता, दो छह से छोटा है। बासठ नहीं हो सकता क्योंकि छह दो से केवल चार ज्यादा है। तो आंसर जो आ रहा है वो कितना आ रहा है आपका, इक्यासी आ रहा है। तो आप देखते कह सकते थे पहले सेंटेंस से कि सर इक्यासी ही एकमात्र ऐसा नंबर है जिसमें दहाई का अंक इकाई के अंक से सात अधिक आ रहा है। क्या ये मेरी बात आप समझ पा रहे हैं क्या? ठीक है। अच्छा सर, मान लीजिए कोई और ऐसा डाटा होता तो हम क्या करते हैं, तो हम लोग देखिए बेसिक पढ़ लेते हैं। दो अंकों की संख्या को मैंने मान लिया एक्स वाई, जहां वाई इकाई का अंक है और एक्स दहाई का अंक है। तो संख्या को ओपन करेंगे तो यह आ जाएगा टेन एक्स प्लस वाई, इकाई के अंक में वन का गुणा, दहाई के अंक में दस का गुणा, तो नंबर आ जाएगा आपका टेन एक्स प्लस वाई। ये आपका नंबर आ चुका है। अब बोल रहा है कि संख्या में से अगर मैं तिरसठ घटा दूं, टेन एक्स प्लस वाई में से अगर मैं माइनस कर दूं सिक्सटी थ्री, तो नंबर सर उल्टा हो जाता है, एक्स वाई की जगह हो जाएगा वाई एक्स। अगर ये वाई एक्स होगा तो डाटा को लिखा जाएगा टेन वाई प्लस एक्स, क्योंकि अगर ये वाई एक्स हो गया तो एक्स तो हो जाएगा इकाई का अंक, एक से मल्टीप्लाई करेंगे, वाई होगा आपके दहाई का अंक, दस से मल्टीप्लाई करेंगे। अब इसको रिवर्स करके एक इक्वेशन बनाई जा सकती है और एक इक्वेशन बनेगी यहां से, दहाई का अंक इकाई के अंक से सात अधिक है, दहाई का अंक है यहाँ पे एक्स, इकाई का अंक है वाई, तो एक यहां बन जाएगा x minus y is equal to seven. एक इक्वेशन ये, एक इक्वेशन ये, दो इक्वेशन है, दो वेरिएबल है, एक्स और वाई की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। तो दो इक्वेशन से दो वेरिएबल निकालना पॉसिबल है, बिल्कुल निकाल लेंगे। इस तरीके से इक्वेशन को हल करके हम आंसर निकाल लेंगे। पर हम लोगों ने क्या किया था, हम लोगों ने वाई ऑप्शन चेक किया, सर एक ही ऐसा ऑप्शन है जहां पर इकाई का अंक दहाई के अंक से सात कम है या दहाई का अंक इकाई के अंक से सात ज्यादा है। क्वेश्चन कह रहा था तिरसठ माइनस कर दोगे ना तो संख्या बदल जाएगी। देखना एक बार तिरसठ माइनस करके, ग्यारह में से तीन माइनस होगा आठ, सात में से छह गया एक, अठारह आ गया, बिल्कुल बदल रही है। इक्यासी में से आपने तिरसठ माइनस किया, अट्ठारह हो गया, इक्यासी का उल्टा होता है अठारह। तो हर तरीके से option number A is the right answer. तो वाई ऑप्शन भी करना आना चाहिए क्योंकि नॉलेज होना अलग चीज होती है और एग्जाम में टाइम बचाना अलग। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखिए, पढ़ लो पहले बोथ लैंग्वेज में क्वेश्चन को। मान लीजिए एक्स कोई चार अंकीय संख्या है जिसमें दो तीन चार पांच छह और सात, यानी सात तक किसी भी संख्या से भाग दो तो कितना शेषफल आ रहा है, शेषफल आ रहा है एक, रिमाइंडर एक आ रहा है। तो बताइए वो संख्या अगर दो हजार और पच्चीस सौ के बीच में, तो उसके अंकों का योग क्या होगा। ठीक ठाक क्वेश्चन है, करने वाला क्वेश्चन है, पढ़ लो फटाफट से एक बार।
हाँ भाई, संख्या के अंकों का योग क्या होगा? संख्या जो है वो 2000 और 2500 के बीच में। देखो बेसिक तरीका क्या है, आपको पता है कि तीन का भाग देने पर, तीन का भाग देने पे शेषफल क्या आ रहा है, एक आ रहा है। अब तीन के लिए एक नियम होता है कि किसी भी संख्या में अगर आप तीन का भाग दे रहे हो तो संख्या के अंकों का योग करके देखिए, सम ऑफ डिजिट्स, अंकों का योग। अगर अंकों का योग तीन का मल्टीपल आया तो संख्या में तीन का भाग जाएगा, और नहीं आया तो कुछ ना कुछ शेषफल जरूर बचेगा। तो अंकों के योग से हम पता कर सकते हैं कि उस संख्या में तीन का भाग दिया जाए तो कितना शेष बचेगा, नहीं बचेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने आपसे पूछा इक्कीस में तीन का भाग दो, बताइए रिमाइंडर क्या आएगा। आप कहेंगे सर जीरो आएगा, क्योंकि इक्कीस में तीन का भाग जाता है। मान लो कोई ऐसा प्राणी है जिसको यह बात नहीं पता कि इक्कीस में तीन का भाग जाता है, तो अंकों का योग करो भाई, दो और एक तीन, अंकों का योग तीन का मल्टीपल आ रहा है तो रिमाइंडर जीरो आएगा। अब एक संख्या आ गई दो सौ इकहत्तर, मैंने पूछा तीन से भाग देने पे क्या शेष बचेगा, तो एक तो दो सौ इकहत्तर में भाग लगाने बैठ जाओ, टाइम लग सकता है, टाइम नहीं भी लग सकता। सेकंड तरीका है अंकों का योग करिए, अंकों का योग करेंगे तो सात और दो नौ और एक दस, दस में अगर आप तीन से भाग देंगे, दस में तीन का भाग तीन बार जाएगा, तीन तीन नौ, क्या बचेगा, एक बचेगा। तो किसी भी संख्या में अगर आपको तीन का भाग लगाना है और ये पता लगाना है कि रिमाइंडर कितना आएगा, शेष कितना बचेगा, तो संख्या में तीन का भाग देने की जरूरत नहीं है, अंकों के योग में तीन का भाग दे लो। ये सब गणित में आपको क्यों समझा रहा हूं, क्योंकि हो सकता है इस क्वेश्चन में ये चीज काम आए। तो आप देखिए जरा एक बार, तीन का भाग देने पे शेषफल एक आ रहा है, यानी उस संख्या में से अगर मैं एक घटा दूं, संख्या में से एक घटा दूं तो तीन का भाग चला जाएगा। संख्या में से एक घटा दूं तो तीन का भाग चला जाएगा। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है जिसमें से एक घटाने पर तीन का भाग जा रहा है? नौ में से एक घटाया आठ बचा, तीन का भाग नहीं जाएगा। पंद्रह में से एक घटाया चौदह बचा, तीन का भाग नहीं जाएगा। चार में से एक घटाया तीन बचा, तीन का भाग जा सकता है। दस में से एक घटाया नौ बचा, तीन का भाग जा सकता है। यानी कि सर ए ऑप्शन तो होगा नहीं, ऑप्शन नंबर बी भी नहीं होगा। तो छोटे से कॉन्सेप्ट से आपने पता कर लिया कि सर आंसर ना तो ए आएगा, आंसर ना बी आएगा। अब मान लीजिए सी और डी में से भी एक ऑप्शन ऐसा हो जाता कि एक घटाने पर नौ का मल्टीपल नहीं आता या तीन का मल्टीपल नहीं आता, तो वो ऑप्शन भी खत्म हो जाता। हमारे पास दो ही चॉइस है, आंसर या तो सी या आंसर डी। तो अब हम लोग बेसिक अप्रोच को एक बार समझ लेते हैं।
ये जो पैटर्न आपको मैंने बताया तीन का डिवाइड करने वाला, इसलिए बताया काफी बार एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन आता है कि एक ही ऑप्शन ऐसा बचता है कि जिसमें से घटाने पर नंबर तीन का मल्टीपल आता है। अभी दो ऑप्शन है तो फिर बेसिक सुनो, बेसिक क्या होगा? बेसिक ये होगा कि आपको इन सबका पहले एलसीएम लेना पड़ेगा, दो तीन चार पांच छह और सात का। देखो दो चार और छह का एलसीएम तो आ जाएगा बारह, तीन भी उसमें शामिल हो जाएगा। दो तीन चार और छह का एलसीएम बारह आ जाएगा। पांच को अगर मैं शामिल करूं तो बारह और पांच का एलसीएम साठ आएगा। सात को भी शामिल किया जाए तो एलसीएम आ जाएगा चार सौ बीस। आप एलसीएम लेके देखिएगा, इन सभी संख्याओं का जिसमें सात भी शामिल है चार सौ बीस एलसीएम आएगा। हमें नंबर चाहिए सर दो हजार और पच्चीस सौ के बीच, तो चार सौ बीस को पहले आप मल्टीप्लाई करके दो हजार और पच्चीस सौ के बीच लेके आइए। चार सौ बीस को अगर मैं पांच से गुणा कर दूं तो चार सौ बीस इंटू पांच इक्कीस सौ आएगा। चार सौ बीस इंटू पांच कितना आएगा? इक्कीस सौ आएगा, नहीं आएगा? चार सौ बीस इंटू पांच इक्कीस सौ आ गया, तो इक्कीस सौ तो आ गया आपका एलसीएम। अब प्रत्येक स्थिति में शेषफल एक आ रहा है तो इसमें एक और जोड़ दें, नंबर आ जाएगा इक्कीस सौ एक, संख्या आएगी इक्कीस सौ एक। आपसे पूछा गया उसके अंकों का योग, तो जोड़िए इसको दो और एक, तीन और एक, चार। ऑप्शन नंबर डी आपका आंसर है। तसल्ली से देख लें सॉल्यूशन, स्क्रीनशॉट लेना स्क्रीनशॉट लें, नोट करना है नोट करें। ठीक है जी, तो क्या आंसर आया इसका? इक्कीस सौ एक वो संख्या है, अंकों का योग पूछेगा, दो और एक, तीन और एक, चार क्वेश्चन का आंसर आएगा। आराम से बाद में सॉल्यूशन को रिपीट कर लीजिएगा अगर आपको दिक्कतें आए। मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे आगे बढ़ रहा हूं। सॉल्यूशन भाई आपको देखना भी है, लोगों को शेयर भी करना है, बाकी लोगों को भी बताना है कि CET का पेपर हुआ था, मॉक पेपर हुआ था, वो लोग खुद से करेंगे। जिस क्वेश्चन में डाउट आएगा अवेलेबल है। इससे पहले के दो सॉल्यूशंस अगर आपने नहीं देखे हरियाणा CET के, पिछले दो सैटरडे के मैं आपको सॉल्यूशन दे चुका हूं, उनको देखा करो भाई। ये सारी मेहनत केवल आप लोगों के लिए की जा रही है, आपके सिलेक्शन के लिए की जा रही है, तो हमें बदले में सिलेक्शन चाहिए, आउटपुट चाहिए। क्वेश्चन नंबर तीन आपके सामने, फटाफट देखिए एक बार। ग्यारह बारह तेरह इंटू चौदह के गुणनफल को एक पूर्ण वर्ग, पूर्ण यानी कि परफेक्ट स्क्वायर लिखा हुआ है वैसे इंग्लिश में, परफेक्ट स्क्वायर, पूर्ण वर्ग, वर्ग बनाने के लिए वर्ग होना चाहिए। पूर्ण वर्ग बनाने के लिए छोटी से छोटी संख्या क्या जोड़ी जाए। जिन लोगों ने ऑफलाइन क्लास ली है, एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बता देता हूं, नोट डाल के लिखिएगा। अगर चार संख्या लगातार है, लगातार का मतलब उनके बीच एक एक का अंतर है, x, x plus one, x plus two, x plus three, उनके बीच यदि एक एक का अंतर है, चार संख्या लगातार है, एक एक का अंतर है, तो हम लोग उनके अंतर की पावर चार जोड़ करके आंसर निकालते हैं। अंतर की पावर चार जोड़ करके उसको परफेक्ट स्क्वायर बनाते हैं। अब चाहे अंतर एक एक का है, x, x plus one, x plus two, x plus three, चाहे अंतर किसी का भी है, यानी कि लगातार संख्या होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? लगातार संख्याएं होनी चाहिए, अंतर समान होना चाहिए। ये सब बातें नोट करते रहना, ये जैसे आज काम में आ रहा है ना, ऐसे किसी भी एग्जाम में आपकी चीजें काम आ सकती हैं और डेली मेहनत करने से ही सिलेक्शन होगा। डिफरेंस जो है वो सेम आना चाहिए, डिफरेंस दो का हो, तीन का हो, चार का हो, जो भी है। तो आप क्या करेंगे, डिफरेंस की पावर चार, डिफरेंस की पावर चार इसमें जोड़ देंगे। तो आप मुझे बताइए डिफरेंस सर एक का आ रहा है सभी में, एक की पावर चार क्या होता है, एक ही होता है। एक इतना ढीठ नंबर है कि एक की कुछ भी पावर करो, एक की सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ता है। Result will be one, one जोड़ने पे आंसर आएगा, वन जोड़ने पे क्या आएगा, आंसर आएगा। और मैं मान के चल रहा हूं कि आपको समझ में आया। अगर समझ में आया तो मुझे बताना इस वाले केस में आंसर क्या आएगा, तीन इंटू पंद्रह इंटू सत्रह इंटू उन्नीस। इसमें क्या जोड़ा जाए, क्या हम लोग जोड़ें कि नंबर जो है परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। क्या जोड़ने पे नंबर परफेक्ट स्क्वायर बनेगा? कमेंट बॉक्स में मुझे इसका आंसर चाहिए कि क्या जोड़ने पे नंबर परफेक्ट स्क्वायर बनेगा। तरीका मैंने आपको बताया, जो भी अंतर है उसकी पावर चार आप ऐड करेंगे, जो भी अंतर है उसकी पावर चार आपको ऐड कर देना है। तो ये छोटी सी बात अगर समझ में आ रही है तो क्वेश्चन वर्बल क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर चार देखिएगा, फाइंड द यूनिट डिजिट, आपको निकालना है इकाई का अंक क्या आएगा, इसकी पावर एक सौ चौवालीस, इसकी पावर एक सौ तेईस, इसकी पावर डेढ़ सौ और इसकी पावर पच्चीस। कैसे निकालते हैं हम लोग इकाई का अंक? बहुत बार पढ़ा चुका हूं क्लासेस के अंदर। इकाई का अंक आपको जब भी निकालना होता है, घात यानी कि जो पावर है आपको उसमें चार से भाग देना होता है। चार से भाग देने पे जो बचेगा वो लिख देना होता है। तो यहां पे पावर है सर एक सौ चौवालीस, आप चेक करेंगे तो एक सौ चौवालीस में चार का भाग पूरा पूरा जा रहा है। तो एक बात ध्यान रखिएगा, जब भी भाग पूरा पूरा जाए पावर को चार मान लेना है। भाई या तो चार का भाग जाएगा या चार का भाग नहीं जाएगा। चार का भाग अगर नहीं जाएगा तो शेषफल यानी कि रिमाइंडर या तो एक आएगा, दो आएगा या तीन आएगा। और अगर चार का भाग जाएगा तो फिर आप लोग पावर को क्या मान लेंगे, चार मान लेंगे। दो ही केस होते हैं। अगला है एक सौ तेईस, वैसे तो पांच की पावर कुछ भी हो लास्ट में हमेशा पांच आता है, ये आप समझ सकते हैं। कोई नंबर के लास्ट में पांच है उसकी पावर कुछ भी हो लास्ट में क्या आता है, हमेशा पांच आता है। किसी नंबर के लास्ट में वन है, वन की पावर कुछ भी हो हमेशा क्या मिलेगा, वन मिलेगा। और छह के साथ भी यही सीन है, छह की पावर कुछ भी हो जाए लास्ट में हमेशा छह ही आएगा। तो अगर किसी नंबर के लास्ट में छह है उसकी पावर कितनी भी बड़ी क्यों ना हो, रिजल्ट के लास्ट में हमेशा छह ही मिलेगा, इकाई अंक हमेशा छह मिलेगा। ये सब नंबर सिस्टम में पढ़ाया गया है, जिन्होंने नहीं पढ़ा है वो लोग पढ़े इन चीजों को, क्योंकि जब पेपर होता है तो ये मान के चला जाता है कि आप लोगों ने तैयारी की है। बस आप क्या गलती करेंगे उसका एनालिसिस हम लोग करने वाले हैं। अब देखिएगा तीन की पावर चार, तीन की पावर चार होता है सर इक्यासी, तो लास्ट में क्या आएगा, एक आएगा।
प्लस का छह है, माइनस का पांच है, तो आप देखिए छह और एक सात, सात में से छह गया, एक बचेगा, तो एक किसके लास्ट में आ रहा है, एक इन सभी को सॉल्व करने पे लास्ट में आएगा। तो यही पूछा गया था कि यूनिट डिजिट कितना है, ऑप्शन नंबर ए आपका answer, unit digit option number A आप लोगों का आंसर आएगा। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। सेशन कहीं नहीं जाने वाला है, सेशन आप सभी के पास रहेगा। यह पांचवा क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा एक बार। क्वेश्चन पांच, एक व्यक्ति ने चावल की सात बोरियां, चावल की सात बोरियां आठ सौ रुपए के हिसाब से, और दूसरे प्रकार का जो चावल है उसकी आठ बोरियां हजार रुपए के हिसाब से, और अन्य प्रकार का चावल है उसकी पांच बोरियां बारह सौ रुपए के हिसाब से खरीदी है। चावल की एक बोरी की औसत कीमत क्या है? एक बोरी की औसत कीमत कितनी आएगी? कितना आसान सा क्वेश्चन है। सात बोरियां आठ सौ रुपए के हिसाब से कितने रुपए खर्च हो गए? छप्पन सौ। आठ सौ इंटू सात छप्पन सौ रुपए। आठ बोरियां हजार रुपए के हिसाब से ये हो गई आठ हजार रुपए की। और लास्ट में है पांच बोरियां बारह सौ रुपए के हिसाब से, बारह पंजे साठ, ये हो गई छह हजार रुपए की। बताइए समझ में आया नहीं आया? टोटल मैंने खर्चा निकाल लिया, मैंने कितना खर्चा किया। वो बोल रहा है कि एक बोरी की औसत कीमत कितनी है, तो कुल कितनी बोरियां खरीदी थी आप लोगों ने? सात बोरियां यहां, आठ यहां, आठ और सात पंद्रह, पांच यहां, पंद्रह और पांच बीस, जोड़ करके बीस से भाग लग जाएगा। जोड़ेंगे तो आठ और छह चौदह और पांच उन्नीस, उन्नीस हजार छह सौ बटे बीस कैंसिल हो गया। दो से डिवाइड कर लेंगे हम लोग, दो नाम अट्ठारह, दो अट्ठे सोलह, यह आ गया नौ सौ अस्सी रुपए। तो प्रति बोरे की जो कीमत है वो नौ सौ अस्सी रुपए। ऑप्शन नंबर बी क्वेश्चन का आंसर है नाइन एट्टी रुपीज। आसान सा क्वेश्चन था, इसको मुझे नहीं लगता कि आपको दोबारा समझने की या मुझे दोबारा समझाने की नीड है। आप में से काफी लोगों ने इसका राइट आंसर दिया होगा पेपर के अंदर। और भी सेशंस के आपको सॉल्यूशन मिलते हैं, आप सभी सेशन का अटेंड किया करें। कुछ लोगों की आदत होती है, नहीं सर हम तो CET का ही पेपर दे रहे हैं तो CET का ही एनालिसिस देखेंगे। तो भाई ऐसा किसी क्वेश्चन पे ठप्पा नहीं लग गया है कि ये जो क्वेश्चन है केवल CET में आ सकता है। आपका Delhi Police का भी एम है, आप जब फॉर्म सारे भरते हैं तो आपको पेपर भी सारे देने चाहिए मेरे हिसाब से, और एनालिसिस भी सभी पेपर्स का देखना चाहिए। सभी का सेम सिलेबस है, सभी में सेम तैयारी हम लोग कर रहे हैं, तो फिर एनालिसिस सभी पेपर्स का आपको देखना है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर छह, तीन संख्याएं एक बटे दो, दो बटे तीन, तीन बटे चार के अनुपात में है। सबसे पहले तो इस रेशो की जो शक्ल है वो सुधारो। शक्ल सुधारने का मतलब होता है बटे में जो संख्या दी गई है इन्हें किसी भी तरीके से यहां से हटाना पड़ेगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, देखो सुनिए, आप एक ऐसे नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे।
जिसमें दो का भाग भी जाए, तीन का भी, चार का भी, वो नंबर बारह हो सकता है। तो बारह में आपने दो का डिवाइड दिया, छह बार चला गया। बारह में आपने तीन का डिवाइड दिया, चार बार, तो चार दूनी आठ। बारह में आपने चार से डिवाइड दिया, चार तिया बारह, तो तीन तिया नौ। तो संख्याएं किस अनुपात में है? आप कहेंगे सर संख्याएं जो है वो छह अनुपात आठ अनुपात नौ के अनुपात में है। ये रेशो है संख्याओं का। आगे क्या बोल रहा है इसमें, सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या का अंतर सत्ताईस है। तो जरा बताइए रेशो के हिसाब से सबसे बड़ी संख्या कितनी है? नौ। सबसे छोटी संख्या है छह। नौ और छह का अंतर कितना हुआ? तीन। क्वेश्चन के हिसाब से अंतर कितना आ रहा है? सत्ताईस। यही तो कह रहा है कि सबसे बड़ी और सबसे छोटी संख्या में जो अंतर है सत्ताईस का है। तो नौ और छह में अंतर कितने का आ रहा है? तीन का। क्वेश्चन के हिसाब से सत्ताईस, तो एक का मान कितना आ गया? नौ आ गया। एक का मान नौ आ गया। तीनों संख्याओं का औसत बताइए। तीनों संख्याओं का औसत, औसत होता है राशियों का योग बटे राशियों की संख्या। तो औसत आएगा सर आठ और छह चौदह, चौदह और नौ कितने हो गए? तेईस हो गए। तेईस बटे दो, तीनों संख्याओं का औसत। छह बार कैंसिल हुआ, तीन चौक बारह, चार दूनी आठ, चार तिया बारह नौ। तो भाई एक का मान नौ आ रहा है। संख्याओं का औसत ये पॉइंट्स में कैसे आ रहा है? तेईस, तेईस बटे तीन, सॉरी तेईस बटे तीन आएगा, सही कहना आप लोग, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल राइट बात। औसत निकालना है, राशियों का योग कितना आ रहा है? तेईस बटे में तीन आएगा, संख्याएं कितनी है? तीन है। तेईस बटे तीन का मान निकालना है, एक का मान निकाल चुका नौ आ रहा है, तो तेईस बटे तीन का मान तेईस बटे तीन गुणा नौ, तीन बार कैंसिल होगा, उनहत्तर। ऑप्शन नंबर सी आपके क्वेश्चन का आंसर था। जितने भी लोगों ने किया होगा सही, उन सभी लोगों ने सिक्सटी नाइन क्वेश्चन का आंसर दिया होगा, उनहत्तर क्वेश्चन का आंसर आएगा। ठीक है भाई, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। सातवां, पैंतीस लीटर के मिक्सचर में जल तथा अम्ल का अनुपात छह अनुपात एक है। मिक्सचर में पांच लीटर अगर मैं एसिड मिला दूं तो आपसे पूछा जा रहा है पांच लीटर एसिड मिलाने के बाद नए मिक्सचर में जल और अम्ल, देखिए जल और अम्ल का पूछा है, पहले पानी है फिर एसिड है, जल और अम्ल का अनुपात क्या होगा? तो देखिएगा एक बार। सबसे पहले पैंतीस लीटर जो है इसके अंदर जल और अम्ल का अनुपात, वाटर और एसिड का जो रेशो है छह अनुपात एक है। तो आप मुझे बताइए पैंतीस को छह अनुपात एक में बांट सकते हैं क्या? बिल्कुल बांटा जा सकता है सर। रेशो के हिसाब से तो टोटल आएगा छह और एक सात, और यहां टोटल है पैंतीस, तो आप कह सकते हैं कि सर सात का मान पैंतीस है तो एक का मान कितना आ जाएगा? पांच, सात पंजे पैंतीस, एक का मान पांच तो छह का मान कितना आ जाएगा? तीस, एक का मान पांच तो छह का मान तीस, टोटल हो गया तीस और पांच पैंतीस।
आगे बोल रहा है कि अगर मैं पांच लीटर एसिड मिला दूं तो मुझे बताइए एसिड है कितना? एसिड पहले से पांच लीटर है, आप सर पांच लीटर एसिड और लेके आ रहे हो तो एसिड की जो मात्रा हो जाएगी वो हो जाएगी दस, और पानी पहले से कितना है? तीस है, क्योंकि आपने केवल एसिड मिलाने की बात कही है, पानी जैसा था वैसा का वैसा रहेगा, तीस था तो तीस रहेगा। तो तीस और दस का जब रेशो निकालेंगे तीन अनुपात एक, option number C will be the right answer. हो सकता है किसी स्टेप में मैं थोड़ा जल्दी चल रहा हूं तो आप बाद में सॉल्यूशन को रिपीट कर लेना, और जहां आपको लग रहा है कि हमें आता है तो उसको बाद में स्किप किया जा सकता है, क्योंकि अभी तो स्किप आप नहीं कर पाएंगे। आठवां, चीनी की कुल मात्रा का पचास परसेंट भाग, सॉरी पांच परसेंट भाग बिक जाने के बाद पांच किलोग्राम चीनी बचती है, तो चीनी की कुल मात्रा कितनी है? क्वेश्चन बोल रहा है कि पांच परसेंट मैंने बेच दिया, पांच परसेंट अगर आपने बेच दिया तो आप एक काम करें, टोटल मात्रा अगर आप सौ परसेंट मान के चल रहे हैं तो आपने पांच परसेंट को बेच दिया तो शेष कितना बचा? आप कहेंगे सर शेष बचेगा पिचानवे परसेंट, और क्वेश्चन के हिसाब से वो कितना है? पांच किलोग्राम है, तो पांच किलोग्राम जो है वो पिचानवे परसेंट की वैल्यू है। आपको निकालनी है टोटल क्वांटिटी, यानी कि सौ परसेंट निकालना है, तो सौ परसेंट कितना आएगा? देखो सौ परसेंट आएगा आपका पांच बटे पिचानवे गुणा तो पांच से पिचानवे कितनी बार? उन्नीस बार। सौ बटे उन्नीस आपका आंसर है। सौ बटे उन्नीस का मतलब यह आ गया पांच सही पांच बटे उन्नीस के जी। ये क्वेश्चन वर्बली भी बिल्कुल किए जा सकते हैं, थोड़ी सी हमारी स्पीड उस लेवल की होनी चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, क्वेश्चन नंबर नौ। आपको ऐसा लग रहा है कि एनालिसिस करने के बाद भी कोई ऐसा क्वेश्चन है जो वाकई में आपको नहीं समझ में आया है, ऑफलाइन भी आप आके मुझसे पूछ सकते हैं, मना नहीं है, पर ये सॉल्यूशंस मैं उन लोगों के लिए प्रोवाइड करा रहा हूं जो ये कहते हैं कि सर हमारी एग्जाम देने के बाद बस निकल जाती है, क्लास लेने के बाद बस का टाइम हो जाता है, हम डाउट के लिए टाइम नहीं दे पाते हैं, डाउट्स नहीं पूछ पाते हैं पेपर के अंदर। तो पेपर में जितने भी आपके क्वेश्चंस आए हुए हैं हर एक का एनालिसिस आपको मिल रहा है, फिर भी निकल जाता है। कोई भी क्वेश्चन ऐसा है जो नहीं समझ आया तो थोड़ा सा टाइम आपको भी मैनेज करना पड़ेगा पूछने के लिए। क्वेश्चन नंबर नौ, एक वस्तु को तीन सौ बीस रुपए में बेचने पर बीस परसेंट की हानि होती है, बीस परसेंट का लाभ पाने के लिए इसका विक्रय मूल्य सेलिंग प्राइस क्या होना चाहिए? पहले कितने में बेचा आपने? तीन सौ बीस में। अब पूछा जा रहा है कि अब कितने में बेचा जाए, तो क्या करना है? देखो बेसिक तरीके काफी हैं, आप पहले सीपी निकालेंगे, फिर एसपी निकालेंगे, फिर आंसर देखेंगे, वैसे भी किया जा सकता है। बाकी ऐसे क्वेश्चंस कैसे करने होते हैं डायरेक्टली सुनिएगा। तीन सौ बीस में तो आपने पहले बेचा था उसको, तीन सौ बीस में बेचने पर बीस परसेंट का नुकसान हुआ। अब कोई भी दुकानदार नुकसान नहीं चाहता, लोग प्रॉफिट भी चाहते हैं, तो वो चाहता है कि उसको बीस परसेंट का लाभ हो जाए। तो बीस परसेंट का अगर आप लाभ चाहते हैं तो ज्यादा में बेचना पड़ेगा। तो क्या करना पड़ेगा, तीन सौ बीस इंटू एक सौ बीस। एक सौ बीस क्यों आया? क्योंकि वो बीस परसेंट का लाभ चाहता है। आपको सबसे पहले उसकी चाहत को पूरा करना पड़ेगा और जैसे ही आप उसकी चाहत को पूरा करेंगे आपकी जो एक नंबर या दो नंबर की चाहत है वो भी पूरी हो जाएगी, तो आपके सिलेक्शन में ये मदद करेगा। नंबर बढ़ते हैं, हर एक क्वेश्चन से स्कोर बढ़ता है, कट ऑफ पार करने के चांसेस बढ़ते हैं। सबसे पहले आप उसकी चाहत को पूरा करना, उसकी चाहत कितनी है? बीस परसेंट का लाभ, तो एक सौ बीस आ गया। पहले क्या हो रहा था? पहले बेचारा नुकसान में था बीस परसेंट, तो बीस परसेंट के नुकसान का क्या मतलब हुआ? अस्सी हुआ। बस यही गणित आपको लगाना है, कैंसिल हो गया, आठ चौक बत्तीस, बारह चौक अड़तालीस, चार सौ अस्सी, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर। और मुझे पूरा यकीन है जिन लोगों को मैं लाभ हानि पढ़ा चुका हूं, प्रॉफिट लॉस पढ़ा चुका हूं, जिन्होंने घर पे आके थोड़ा बहुत भी रिवीजन किया है, मैं आपसे बोलता हूं कि हर क्लास का रिवीजन करना जरूरी है, उनमें से कोई भी स्टूडेंट इस क्वेश्चन को गलत नहीं करके आने वाला है, चाहे वो किसी भी एग्जाम में क्यों ना पूछा जाए। क्वेश्चन नंबर दस, डिस्काउंट के ऊपर क्वेश्चन है। बारह परसेंट आठ परसेंट की दो लगातार छूट के बाद किसी वस्तु को छह सौ अट्ठासी पॉइंट सोलह में बेचा गया, तो बताइए इसका एमआरपी कितना था, अंकित मूल्य कितना था। एक काम करते हैं, एमआरपी को हम लोग सौ मान लेते हैं, क्योंकि डिस्काउंट जो मिलता है एमआरपी पे मिलता है। अंकित मूल्य मैंने सौ मान लिया। पहला डिस्काउंट है बारह परसेंट, बारह परसेंट के डिस्काउंट का मतलब अट्ठासी बटे सौ। उसके बाद आपका डिस्काउंट कितना है? आठ परसेंट, आठ परसेंट के डिस्काउंट का मतलब बयानवे बटे सौ। तो हमारे हिसाब से कितने में बेचा या पता कर सकते हैं, या एमआरपी अगर आपको सौ नहीं मानना तो आप यहाँ एक्स मान लें और सामने आपका डाटा आ जाएगा ये छह सौ अट्ठासी पॉइंट सोलह। तो पहले आपके हिसाब से सेलिंग प्राइस निकालो, सौ से सौ कैंसिल हो गया, इन दोनों को मल्टीप्लाई करें, सौ से डिवाइड करें, ये नब्बे से दो कम है या नब्बे से दो ज्यादा है, तो नब्बे प्लस दो, नब्बे माइनस दो, नब्बे का स्क्वायर इक्यासी सौ, दो का स्क्वायर चार, चार माइनस करेंगे तो यह आएगा आठ हजार छियानवे, सौ से डिवाइड करेंगे अस्सी पॉइंट छियानवे। तो देखिए मैं क्या बोल रहा हूं, अगर एमआरपी सौ रुपए है और बारह परसेंट और आठ परसेंट का डिस्काउंट दिया जाए तो बारह और आठ का डिस्काउंट देने के बाद आप उसको बेच पाएंगे अस्सी पॉइंट छियानवे में। क्वेश्चन ने कितने में बेचा? क्वेश्चन ने बेच दिया छह सौ अट्ठासी पॉइंट सोलह, तो अस्सी पॉइंट छियानवे का मान इतना है। तो आपको बस ये पता करना है कि सौ की वैल्यू कितनी आएगी, क्योंकि एमआरपी आपने सौ मान रखा है। तो उसको सॉल्व कर लेंगे आप लोग, तो सौ की एग्जैक्ट वैल्यू आपको पता लग जाएगी भाई। देखो आंसर जो है ना नौ सौ तो आएगा नहीं, क्योंकि नौ का मल्टीप्लाई करेंगे नौ आठ बहत्तर, बहुत ज्यादा चला जाएगा, नौ सौ आंसर नहीं आएगा। और आठ सौ से करेंगे तो आठ आठ चौंसठ कम रह जाएगा। आंसर या तो आठ सौ बीस में से या आठ सौ पचास में से। तो देख लीजिएगा डिवाइड कितनी बार जा रहा है, जितनी बार भी डिवाइड गया सौ से मल्टीप्लाई करके आपको आंसर मिलेगा। तो ये अप्रोच थी, जब भी समतुल्य बट्टा निकालना हो ऐसे निकाल सकते हैं आप लोग। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, जब ब्याज वार्षिक संयोजित होता है तो 10% की दर से 4 वर्ष में कोई निश्चित राशि उनतीस हजार दो सौ बयासी रुपए हो जाती है। उसी राशि पर उसी ब्याज दर से उतने समय का साधारण ब्याज कितना होगा? सिंपल इंटरेस्ट आप लोगों से पूछा गया है, साधारण ब्याज कितना होगा। यानी पूछना चाह रहा है, क्या पूछना चाह रहा है देखिए, उनतीस हजार दो सौ बयासी हो गया आपका अमाउंट, टाइमिंग हो गया आपका 4 साल और रेट आपकी हो गई 10%। यही बात है, यही बात है भैया ना। तो साधारण ब्याज आपसे पूछा गया, सिंपल इंटरेस्ट कितना आएगा। पहले तो प्रिंसिपल निकालो। आपको पता है कि सर ये उनतीस हजार दो सौ बयासी जो है ये अमाउंट दिया हुआ है, तो पहले हम लोग अमाउंट, टाइम और रेट से क्या निकालेंगे, principal. At the rate of ten percent per annum when the interest is compounded annually, simple interest same sum पर same amount of the time at the same rate of the interest. Same rate पे आपको सिंपल इंटरेस्ट पता करना है, पता कर लेंगे, क्या दिक्कत आ रही है। अमाउंट दिया हुआ, टाइम दिया हुआ, रेट दिया हुआ, प्रिंसिपल पता करिए। प्रिंसिपल कैसे पता करना है देखिए, दस परसेंट की रेट पे चार साल तक पैसा उधार दिया जाए तो ब्याज जो मिलेगा वो मिलेगा चालीस परसेंट। प्रिंसिपल अपने आप में होता है सौ परसेंट, तो अमाउंट हो जाएगा आपका एक सौ चालीस परसेंट। एक सौ चालीस परसेंट की वैल्यू दी हुई है, चालीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है। सॉल्व करिएगा एक बार। एक सौ चालीस का मान दिया हुआ है और चालीस परसेंट की वैल्यू निकालनी है। डाटा अगर यही है तो ये फिगर तो पॉइंट्स में आएगा, उनतीस हजार दो सौ बयासी, उतने ही समय का साधारण ब्याज कितना होगा। चलो कोई बात नहीं, इस डाटा को हम लोग चेक कर लेंगे एक बार। इस डाटा को चेक कर लिया जाएगा क्योंकि उनतीस हजार दो सौ बयासी से फिगर जो है पॉइंट में आ रहा है, दस परसेंट की रेट चार साल के लिए चालीस, ठीक है कोई बात नहीं, इसको स्किप करें। अभी डाटा मैं चेंजेस करा दूंगा। बारह क्वेश्चन देखें, उसमें डाटा जो आ रहा है पॉइंट्स में आ रहा है उसको रहने दें अभी ना। क्वेश्चन बारह कीजिए एक बार, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन। कुछ लोग कहेंगे शायद कि चक्रवृद्धि ब्याज से कर ले सर उसको, पर चक्रवृद्धि ब्याज सीआई के बारे में ऐसा कुछ बोला नहीं गया है कि रेट जो है वो चक्रवृद्धि ब्याज के ऊपर है, ऐसा कुछ यहां पर दिया हुआ नहीं है। कंपाउंड इंटरेस्ट कंपाउंडेड एनुअली।
कोई बात नहीं, अभी आप इसको स्किप करें। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, चक्रवृद्धि ब्याज दर पर, एक चक्रवृद्धि ब्याज दर पर 20% की दर से अर्धवार्षिक रूप से एक लाख रुपए के मूलधन पर दो वर्ष का साधारण ब्याज, सॉरी दो वर्ष का ब्याज कितना होगा? अर्धवार्षिक दिया हुआ है, अर्धवार्षिक में सर रेट हो जाती है हाफ, 20 का हो जाएगा 10%, टाइम हो जाता है डबल, दो का डबल हो जाएगा चार साल, और प्रिंसिपल जो दिया हुआ है एक लाख रुपए ये आपको दिया हुआ है। आपसे पूछा गया कि ब्याज कितना मिलेगा। चार साल का ब्याज निकालना मैंने आपको सिखाया है, जिन लोगों को मैंने ऐसा ही सीआई पढ़ाया है, चार साल के लिए मैंने आपको क्या बताया था, चार छह चार एक हम लोग काम में लेते हैं, चार स्टेप काम में आएंगी, फोर सिक्स फोर वन। ये मैं क्या बोल रहा हूं, ये वो लोग ही समझ पाएंगे जो लोग क्लासेस ले चुके हैं। तो चार साल के लिए हमें करना है, तो फोर सिक्स फोर वन, पहले एक लाख का दस परसेंट निकालना कितना आएगा दस हजार, चार से मल्टीप्लाई करेंगे चालीस हजार, दस हजार का फिर से दस परसेंट निकालें हजार, छह से मल्टीप्लाई करेंगे छह हजार, हजार का दस परसेंट सौ, चार से मल्टीप्लाई करेंगे चार सौ, सौ का दस परसेंट दस, एक से मल्टीप्लाई करेंगे दस, ये सब जोड़ने पे चार साल का ब्याज मिल जाएगा छियालीस हजार चार सौ दस। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर आ गया छियालीस हजार चार सौ दस। जब भी चार साल का सीआई निकालते हो, चार छह चार एक, चार स्टेप काम में लेते हैं, मल्टीप्लाई करते हैं पहली वाली को चार से, फिर छह, फिर चार, फिर एक, सभी का दस दस परसेंट निकालते चलिए और मल्टीप्लाई करके जोड़ दीजिए, आंसर आपको मिल चुका है। क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे का रीजन मैं आपको ऑफलाइन क्लास के अंदर दे चुका हूं, सभी के पीछे लॉजिक बताए हुए हैं। बस मैंने आपको बताया था कि क्यों कर रहे हैं ये समझना तो जरूरी है, पर करना कब है, क्या करना है ये उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, एक पुरुष एक कार्य को पंद्रह दिनों में कर सकता है जबकि एक महिला उस काम को दस दिनों में कर सकती है। दोनों एक साथ मिलकर पांच दिन काम करते हैं, शेष कार्य वह महिला कितने दिनों में करेगी? तो देखिए पुरुष, पुरुष के बारे में क्या बोला गया, एक मेल उस काम को कर रहा है पंद्रह दिनों के अंदर, एक पुरुष एक कार्य को पंद्रह दिनों में कर सकता है, एक महिला यानी कि डब्लू उस कार्य को दस दिनों में कर सकती है। पंद्रह और दस का एलसीएम आ गया कितना, तीस। पुरुष की क्षमता दो, महिला की क्षमता तीन, भाग लगाने के बाद जो डाटा आता है वो क्षमता आती है, तीन और दो कितना आ गया, पांच आ गया। बोल रहे हैं कि दोनों मिलकर के पांच दिन तक काम करते हैं, तो ये दोनों पांच दिन में कितना काम कर देंगे, एक दिन में काम होता है पांच, पांच दिन में काम हो जाएगा पच्चीस, तीस में से पच्चीस काम हो गया, रिमेनिंग वर्क शेष कार्य कितना बचा हुआ है, पांच बचा हुआ है। अब इसको महिला करना चाहती है, महिला की जो क्षमता है वो दो है, तो पांच बटे दो, ढाई दिन का समय लगेगा बचे हुए काम को पूरा करने में। ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर। दो क्वेश्चन और है, फटाफट से देखें एक बार। क्वेश्चन नंबर चौदह, जल्दी से लैंग्वेज पढ़िएगा।
एक टैंक में दो पाइप लगे हुए हैं, पहला पाइप चार घंटे में भर सकता है, दूसरा सोलह घंटे में खाली कर सकता है। दोनों पाइपों को एक ही साथ खोला जाए तो टैंक कितने समय में भरेगा? दो पाइपों को मैंने ए और बी मान लिया। ए जो है वो चार घंटे में भरने का काम कर रहा है, जो भी पाइप भरेगा वो पॉजिटिव होगा। दूसरा पाइप सोलह घंटे में खाली कर रहा है, नेगेटिव होगा। एलसीएम आ जाएगा सोलह, क्षमता आ जाएगी प्लस का चार माइनस का एक, चार में से एक गया तीन, सोलह काम को करना है तीन की क्षमता से, सोलह बटे तीन, पांच सही एक बटे तीन अपना आंसर, पांच सही एक बटे तीन, ऑप्शन नंबर डी अपना आंसर आएगा। ये था फोर्टीन क्वेश्चन। नेगेटिव किसको लिया है? जो टैंक खाली करने का काम कर रहा है। लास्ट क्वेश्चन है भाई, अपनी सामान्य गति के साठ परसेंट चाल से चलते हुए, सामान्य गति के साठ परसेंट चाल से चलते हुए एक व्यक्ति अपने गंतव्य पर एक घंटे चालीस मिनट देरी से पहुंचता है, गंतव्य तक पहुंचने का उसका सामान्य समय कितना है? समझना एक बार, साठ परसेंट का क्या मतलब होता है? साठ परसेंट का मतलब होता है साठ बटे सौ, और साठ बटे सौ का मतलब हो गया तीन बटे पांच। यानी या तो मैं ये कहूं कि व्यक्ति ने अपनी चाल को तीन बटे पांच कर दिया है, या मैं ये कहूं व्यक्ति ने अपनी देरी हो रही है आप लोगों की चालीस मिनट की। तो क्वेश्चन पूछ रहा है सामान्य समय कितना आएगा। तो सामान्य समय अगर आपको निकालना है, आप ऊपर वाले नंबर को काम में लेंगे। ऊपर वाला नंबर है तीन, इंटू में समय दिया हुआ है चालीस मिनट का, बटे में इन दोनों का अंतर दो, बीस और बीस दिया साठ। गंतव्य तक पहुंचने का उसका सामान्य समय कितना है? तीन, साठ परसेंट चाल से चल रहा है, तीन बटे पांच, एक घंटे चालीस मिनट है क्या? अच्छा अच्छा, एक घंटे चालीस मिनट का मतलब हुआ साठ और चालीस सौ, एक सेकंड, एक मिनट, यहां जो आएगा सौ आएगा, दो से सौ पचास बार, पचास दिया डेढ़ सौ, डेढ़ सौ मिनट क्वेश्चन का आंसर है। आप इसको घंटे में चेंज कर सकते हैं। एक सौ बीस मिनट का मतलब हो गया दो घंटे, तीस मिनट का मतलब आधे घंटे। तो ये आपका आंसर आएगा, चेक कर पाएंगे आप लोग। चले भाई, ये पंद्रह क्वेश्चन थे। एक क्वेश्चन में देख लेंगे, अगर वो सीआई के हिसाब से दिया हुआ है तो सीआई के हिसाब से कभी एनालिसिस में आपको बता दूंगा, वरना आप ऑफलाइन आके मुझसे उस क्वेश्चन को पूछ सकते हैं। और एसआई के हिसाब से अगर वो क्वेश्चन है तो फिर उस क्वेश्चन में दिक्कत है भाई। तो ये थे पंद्रह क्वेश्चंस के सॉल्यूशन। बाकी के आपका Delhi Police का सॉल्यूशन भी मिल जाएगा। इससे पहले के जो CET के दो पेपर हुए हैं उनका एनालिसिस भी ऑनलाइन आपको करवाया जा चुका है, तो वो भी आप अटेंड कीजिएगा। Thank you so much.